एलएफपी और यूएफपी का मतलब क्या होता है? LFP is lower fixed point and UFP is upper fixed point. अगर क्वेश्चन में आइसोट्रॉपिक या एनआइसोट्रॉपिक शब्द नहीं मेंशन्ड है तो आप क्या मानोगे, उसे आइसोट्रॉपिक ही मानोगे। फ्री रॉड है, कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहा, मतलब यहाँ पे जो इसकी लेंथ इंक्रीज हो रही है उसका रीजन एक्सटर्नल फोर्स नहीं है। लेकिन हाँ, मैं 45 मिनट में तुम्हें इतनी अच्छी आइडिया दे सकता हूं इस चैप्टर के बारे में कि भाई कब सवाल आया, कितने सवाल आए, किससे ज्यादा पूछे जाते। हेलो बच्चा पार्टी, क्या हाल चाल, कैसे आप सभी लोग? Welcome to my class. कैसे सारे प्यारे प्यारे बच्चे, तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है माइंड मैप सीरीज में। और आज अपन माइंड मैप्स देखने वाले हैं thermal properties of matter. अब देखो दोस्त, इन माइंड मैप्स का मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कैसे करना है आप लोगों को, इसके लिए मैं थोड़ी सी चीज आपको बता देना चाहता हूं पहले से कि देखो दोस्त, ये जो सेशन है ये आपके पढ़ने के लिए नहीं है, ये रिवीजन के लिए है। एंड टाइम पे जब आप रिवाइज करते हैं तो मिनिमम टाइम पे आप पूरा सिलेबस मिनिमम टाइम में रिवाइज कर सके, तो वो सारी चीजें माइंड मैप्स में है। इन माइंड मैप्स को जब आप देखेंगे तो मैंने हर एक कंसेप्ट, जितनी भी थ्योरी या जितने भी कंसेप्ट्स हैं पूरे सिलेबस के, सारे के सारे यहाँ पे लिख रखे हैं। साथ में आपको पीवाईक्यू टैगिंग भी मिल जाएगी, तो आपको समझ में आता जाएगा कि भाई जो जिस पे नंबर ऑफ पीवाईक्यू की एज जितने ज्यादा है, ऑब्वियसली बात है उस पर क्वेश्चन ज्यादा आस्क किए गए, मतलब थोड़ा ज्यादा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है रिलेटिवली। जैसे कि अगर मैं बात करूं इस चैप्टर में तो आप देखेंगे सबसे एंड में आपका ये पार्ट आता है Stefan's law and Newton's law of cooling and Wien's displacement law. आप देखेंगे कितने सारे पीवाईक्यूज पूछे गए हैं ऑलमोस्ट हर एक साल। तो आप देखेंगे ये जो पार्ट है आपका Stefan's law, Wien's displacement law, Stefan's law and Newton's laws of cooling, ये सारे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है पूरे चैप्टर का। तो ये शॉर्ट नोट्स या माइंड मैप्स जब आप करेंगे, रिवाइज करेंगे तो बहुत हेल्प होगी। आप विद इन 15 टू 20 मिनट्स में आप पूरा सिलेबस रिवाइज कर पा रहे होंगे और हर एक बात, हर एक की पॉइंट जो एग्जाम में पूछी जाती है वो सारी चीजें इन माइंड मैप्स में आपको मैंने दे रखी है। तो शुरू करते हैं अपना mind maps on thermal properties of matter. तो thermal properties की जब मैं बात करता हूं तो सबसे पहला जिक्र आता है किसका, टेम्परेचर का। ठीक है, तो टेम्परेचर बेसिकली क्या होता है, डिग्री ऑफ हॉटनेस और कोल्डनेस, मतलब गर्म या ठंडा नापने का जो स्केल होता है, ठीक है, उसे टेम्परेचर स्केल पे या टेम्परेचर के टर्म में अपन नापते हैं। अब कुछ कॉमन टेम्परेचर स्केल्स जो अपने डे टू डे में आते हैं वो आते हैं सेल्सियस, फ़ारेनहाइट एंड केल्विन। ठीक है, अब समझना बच्चा पार्ट एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट एंड पॉइंट्स है इससे रिलेटेड, because कई बार एग्जाम में क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं डायरेक्टली ऑन द टेम्परेचर. ठीक है, तो टेम्परेचर पर बेसिकली कन्वर्जन वाले सवाल आते हैं।
कन्वर्जन वाले सवाल के लिए तुम्हें समझना पड़ेगा ये एलएफपी और यूएफपी का मतलब क्या होता है। LFP is lower fixed point and UFP is upper fixed point. Lower fixed point, नाम आ रहा है फिक्स्ड पॉइंट तो समझो क्यों आ रहा है फिक्स्ड पॉइंट। समझो अगर मैं पानी की बात करूं तो पानी के समझो बर्फ का पानी में पिघलने का टेम्परेचर सेम है या पानी के फ्रीज होने का टेम्परेचर फिक्स है। अगर उसे सेल्सियस स्केल में नापोगे तो जीरो डिग्री आएगा, केल्विन में नापोगे तो 273 आएगा, फ़ारेनहाइट में बात करोगे तो 32 डिग्री फ़ारेनहाइट के बराबर होगा। लेकिन जिस टेम्परेचर पे वाटर फ्रीज हो रहा है वो इस बात पर थोड़ा डिपेंड करेगा तुम कौन से टेम्परेचर स्केल से फ़ारेनहाइट में नाप रहे हो या केल्विन में नाप रहे हो या सेल्सियस पे, वो तो फिक्स टेम्परेचर पे फ्रीज हो रहा है। सिमिलरली वाटर जिस टेम्परेचर पे बॉइल होता है वो भी फिक्स है। तो जो बॉइलिंग पॉइंट ऑफ वाटर उसे यूएफपी कहते हैं, अपर फिक्स्ड पॉइंट यूएफपी, एंड जो फ्रीजिंग पॉइंट ऑफ वाटर होता है उसे एलएफपी, लोअर फिक्स्ड पॉइंट कहते हैं, जो कि सेल्सियस स्केल में लोअर फिक्स्ड पॉइंट की बात करें तो जीरो होता है and upper fixed point boiling point of water 100 degree Celsius होता है। फ़ारेनहाइट स्केल में अगर मैं बात करूं lower fix point 32 degree Fahrenheit होता है और अपर फिक्स पॉइंट 212 डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। वहीं केल्विन पे बात करें तो lower fix point that is freezing point of water 273 kelvin होता है एंड बॉइलिंग पॉइंट 373 केल्विन। अब बात करते हैं इस पे सवाल कैसे आते हैं। बेटा इस पे जो सवाल आते हैं वो किस पे आते हैं, कन्वर्जन ऑफ टेम्परेचर पे बेस्ड सवाल आते हैं। तो reading minus LFP upon UFP minus LFP constant रहता है, मतलब किसी भी थर्मोमीटर में स्केल पे जो रीडिंग आएगी वो reading minus lower fix point उस स्केल का upon upper fix point minus lower fix point का जो डिफरेंस है यूएफपी माइनस एलएफपी, ये हर एक स्केल के लिए कांस्टेंट होता है। तो अब समझ जाओ बच्चा पार्टी, मान लो मैं सेल्सियस स्केल में बात करूं, मैं किस में बात करूं बच्चा पार्टी, सेल्सियस स्केल में अगर मैं बात करूं तो C reading in Celsius scale को मैंने क्या लिख दिया, सी माइनस जीरो। क्यों, सेल्सियस स्केल का लोअर फिक्स पॉइंट क्या है बच्चा party, zero upon upper fix point Celsius में कितना है हंड्रेड और लोअर कितना अपॉन हंड्रेड माइनस जीरो। ये किसके बराबर, मान लो केल्विन स्केल में बात करेंगे, reading in Kelvin scale let say K है, तो K minus lower fix point in lower fix point in Kelvin कितना है 273 upon upper fix point 373 minus lower fix point 273 बराबर। वहीं अगर मैं फ़ारेनहाइट में बात करूंगा तो लेट से फ़ारेनहाइट में जो रीडिंग आ रही है उसे मैं एफ बोल रहा हूं, minus lower fix point of Fahrenheit कितना है 32 upon upper fix point 212 minus lower fix point 32। मान लो ये तो सेल्सियस, केल्विन और फ़ारेनहाइट तो ये तो एक स्टैंडर्ड स्केल हो गए। मान लो कोई रैंडम स्केल दे देता है, उस रैंडम स्केल पे लेट से वैल्यू एक्स है, उस स्केल का जो लोअर फिक्स पॉइंट है माइनस कर दोगे अपॉन उस डिवाइड कर दोगे उस स्केल के upper fix point minus lower fix point. तो ये हर किसी के लिए क्या रहता है, कांस्टेंट रहता है। अब एक बहुत कॉमन सा इस टेम्परेचर का कन्वर्जन है सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट का, जो सबसे ज्यादा कॉमनली पूछा जाता है, इसलिए मैंने इसका डायरेक्ट फॉर्मूला लिख दिया। C is reading in Celsius scale. C क्या है बच्चा party, reading in Celsius scale किसके बराबर है, five by nine times Fahrenheit minus seventeen point seven seven. तो अगर y is equal to m x plus c से आप कंपेयर करेंगे तो समझ में आ जाएगा स्लोप कितना आ रहा है, फाइव बाय नाइन। तो सेल्सियस वर्सेस फ़ारेनहाइट का अगर आप ग्राफ ड्रॉ करेंगे तो कुछ ऐसा आएगा। और इस ग्राफ का बच्चा पार्टी, अगर इस ग्राफ के मैं स्लोप की बात करूं, इस ग्राफ की बच्चा पार्टी अगर मैं स्लोप की बात करूं तो स्लोप कितना आएगा बच्चा पार्टी, फाइव बाय नाइन के। तो सेल्सियस वर्सेस फ़ारेनहाइट स्केल अगर है तो वो कैसा आएगा, स्ट्रेट लाइन आएगा। स्लोप की वैल्यू फाइव बाय नाइन आएगी, इंटरसेप्ट की वैल्यू माइनस का seventeen point seven seven degree Celsius आएगा। तो ये रिलेशन आता है C is equal to five by nine F minus seventeen point seven seven. I hope यहां तक सभी लोग कंफर्टेबल होंगे। देखो बच्चा पार्टी, बहुत मेहनत लग के एक एक चीज अरेंज करके यहाँ पे नोट्स बनाए हैं आप लोग के लिए, और हो सकता है क्लैरिटी स्क्रीन में कम आ रही हो, लेकिन जो आप डाउनलोड करेंगे बहुत अच्छी क्लैरिटी में सारी चीजें मिल जाएंगी, ठीक है। सेकंड थिंग इज, जब आप इसको अपने ओरिजिनल नोट से, सिलेबस से या एनसीईआरटी से भी आप मैच कराएंगे तो हर एक इंफॉर्मेशन जो एनसीईआरटी की है वो मिलेगी। हर एक पीवाईक्यू सॉल्व करने के लिए जो रिक्वायर्ड कंसेप्ट, नॉलेज या कह लो फॉर्मूला यहाँ पे है। मतलब सिर्फ इन शॉर्ट नोट्स को पूरे चैप्टर को पांच पेज में कर दिया, सिर्फ पांच पेज में। मेहनत मेरी लगी है, लेकिन सिर्फ पांच पेज आप रिवाइज कर लेंगे तो पिछले पैंतीस साल के सारे पीवाईक्यूज आप सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन हाँ, इससे पहले ये चैप्टर आपने पढ़ा हो, आप डायरेक्टली फर्स्ट टाइम अगर ये चैप्टर पढ़ रहे हैं तो ऑब्वियस सी बात है शॉर्ट नोट से कुछ नहीं समझ में आएगा। इनका काम ही तब है जब एक बार आप चैप्टर पढ़ चुके हैं अच्छे से डिटेल में, कुछ क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, रिवीजन के वक्त, फाइनल रिवीजन के वक्त इनका हेल्प रहता है। तो मैं इसलिए बोल रहा हूं कि अगर आपने चैप्टर नहीं पढ़ा है तो पहले पढ़ लें अच्छे से, फिर इनको देखें, ठीक है। अब नेक्स्ट कंसेप्ट आता है टेम्परेचर के बाद थर्मल एक्सपेंशन है, इस पे कुछ सवाल बनते हैं। अब थर्मल एक्सपेंशन की जब मैं बात करूंगा तो तीन तरीके के एक्सपेंशन की बात करूंगा, लीनियर, एरियल एंड वॉल्यूमेट्रिक, ठीक है। लीनियर एक्सपेंशन में मान लो किसी मेटल रॉड को तुम गर्म कर रहे हो तो क्या होगी, उसकी लेंथ इंक्रीज होगी और कितनी हो जाएगी, L naught plus delta L. तो जो चेंज इन लेंथ आती है, सबसे इंपॉर्टेंट जो फॉर्मूला बनता है वो किस पे बनता है, चेंज इन लेंथ पे बनता है। किस पे बनता है, चेंज इन लेंथ पे बनता है। तो चेंज इन लेंथ किसके बराबर हो जाती है, L naught alpha delta T के बराबर आ जाती है। यहां से अगर आप अल्फा निकालना चाहो तो delta L, L naught delta T को नीचे भेज दो, तो अल्फा क्या हो जाता है, delta L upon L naught delta T.
अब अल्फा क्या होता है? Linear coefficient of thermal expansion कहते हैं। अल्फा क्या होता है? Linear coefficient of thermal expansion होता है। यहां से एल की value L naught into one plus delta alpha delta T आ जाएगी। टोटल लेंथ अगर पूछा हो तो ये फॉर्मूला लगा देंगे L naught into one plus alpha delta T. अगर चेंज इन लेंथ पूछा होगा तो L naught into alpha delta T लिख देंगे, और अगर अल्फा की वैल्यू अगर आपसे पूछी होगी तो delta L upon L naught delta T हो जाता है। क्लियर है? अब बात करते हैं एरिया की। सेम फॉर्मूले हैं, बस लेंथ की जगह ए डाल दीजिए और अल्फा क्या था, कोफिशिएंट ऑफ लीनियर एक्सपेंशन था, उसकी जगह बीटा डाल दी। बीटा क्या हो जाता है? कोफिशिएंट ऑफ सुपरफिशियल एक्सपेंशन या areal expansion. Coefficient of superficial expansion बोलो या एरियल एक्सपेंशन बोलो, एक ही बात है। तो यहां पे अगर मैं एरिया की बात करूं, इनिशियल एरिया ए नॉट था, हीट करोगे थोड़ा बड़ा हो जाएगा, डॉटेड बना दिया, एरिया बढ़ गया। तो हीट करने के बाद final area A naught plus delta A लिख देते हो। यहाँ पे change in area delta A की बात करें तो A naught original area into beta into delta T. Beta क्या होता है? कोफिशिएंट ऑफ सुपरफिशियल या एरियल एक्सपेंशन को कहते हैं। अब डेल्टा ए की वैल्यू यहाँ पटक दोगे, कॉमन निकाल लोगे तो फाइनल एरिया को क्या लिख सकते हो? A naught into one plus beta delta T कह सकते हो। यहां तक क्लियर है। अब बीटा की अगर बच्चा पार्टी मैं बात करूं, ठीक है, तो बीटा की वैल्यू, बीटा और अल्फा में रिलेशन की बात करूं तो बीटा की value alpha X plus alpha Y होगी। कब? जब एन आइसोट्रॉपिक सॉलिड होगा। हालांकि ये इस बारे में इस तरीके का सवाल आज तक neet की हिस्ट्री में आया नहीं, लेकिन पूछा जा सकता है। बीटा अगर कोई एन आइसोट्रॉपिक सॉलिड हुआ तो alpha X plus alpha I. Anisotropic का मतलब क्या हुआ? ऐसा सॉलिड जिसमें डायरेक्शनल कैरेक्टरिस्टिक हो, मतलब जिसमें एक्स एक्सिस के अलोंग का एक्सपेंशन थोड़ा अलग हुआ हो और वाई एक्सिस के अलोंग एक्सपेंशन अलग हुआ हो, तो उस केस में बीटा जो होगा वो alpha X plus alpha Y. Generally जो सवाल आते हैं वो कैसे आते हैं? आइसोट्रॉपिक सॉलिड्स के लिए आते हैं। अगर क्वेश्चन में आइसोट्रॉपिक या एनआइसोट्रॉपिक शब्द नहीं मेंशन्ड है तो आप क्या मानोगे? उसे आइसोट्रॉपिक ही मानोगे। छोटा लिखा है शायद कम दिख रहा हो, नोट्स में साफ साफ है। क्या क्या मानोगे? आइसोट्रॉपिक। तो बीटा की वैल्यू टू अल्फा होती है आइसोट्रॉपिक सॉलिड्स के लिए। ध्यान रखना, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है आइसोट्रॉपिक या एनआइसोट्रॉपिक कुछ भी नहीं मेंशन्ड है तो बाय डिफॉल्ट आप क्या मानोगे? आइसोट्रॉपिक मानोगे और बीटा की वैल्यू टू अल्फा बता दोगे सिंपली। इसके बाद आता है वॉल्यूमेट्रिक कोफिशिएंट की बात करते हैं। भाई कोई वॉल्यूम है उसको भी हीट करोगे तो ओवरऑल वॉल्यूम भी बढ़ेगा, तो वॉल्यूम क्या हो जाएगा? सेम फॉर्मूला, वो लेंथ के लिए वही, एरिया के लिए वही, वॉल्यूम के लिए, बस अल्फा बीटा गामा अलग आ जाता है, यहाँ अल्फा आता है, यहाँ बीटा आ जाता है, यहाँ गामा आ जाता है। फाइनल वॉल्यूम क्या लिख दोगे? ओरिजिनल वॉल्यूम प्लस जो एक्स्ट्रा चेंज आया, कितना आएगा change? Delta V is equal to V naught gamma delta T. अब वी की बात करें, अगर डेल्टा वी यहां पटक दोगे, वी नॉट कॉमन ले लोगे तो फाइनल वॉल्यूम जो हो जाएगा, किसी भी जब आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं फाइनल वॉल्यूम जो मिलेगा वो V is equal to V naught into one plus gamma delta T के बराबर मिलेगा।
अब गामा क्या होता है? Delta V upon V naught delta T के बराबर होता है। गामा क्या हो जाएगा इस फॉर्मूले से? We not और डेल्टा टी को डेल्टा वी के नीचे उतार दो, वही लिखा है gamma is equal to delta V upon V naught delta T, इस तरह से डिफाइन करते हैं। गामा होता है कोफिशिएंट ऑफ वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन। क्या होता है? Coefficient of volumetric expansion. Again gamma और अल्फा में रिलेशन पूछ सकता है। एन आइसोट्रॉपिक सॉलिड हुआ मतलब जिसमें डायरेक्ट, डायरेक्शनल कैरेक्टरिस्टिक हुई, एक्स एक्सिस अलग, वाई एक्सिस अलग, जेड एक्सिस के अलॉन्ग बिहेवियर किसी सॉलिड का अलग, अगर अलग अलग है, अलग अलग डायरेक्शन में अगर कोई सॉलिड अलग अलग बिहेवियर शो करता है उसे एन आइसोट्रॉपिक सॉलिड कहते हैं। उस केस में टोटल गामा किसके बराबर हो जाएगा? Alpha X plus alpha Y plus alpha Z. लेकिन अगर कुछ भी नहीं दे रखा है तो आप उसे क्या मानोगे? आइसोट्रॉपिक मानोगे। और एक आइसोट्रॉपिक सॉलिड के लिए गामा की वैल्यू थ्री अल्फा के बराबर होती है। तो यहां से आप किसी भी सॉलिड के लिए alpha is to beta is to gamma का रेशियो जो होगा उसे one is to two is to three के बराबर कह सकते हो। क्या कह सकते हो? One is to two is to alpha is to beta is to gamma का ratio one is to two is to three आता है। I hope यहां तक सभी बच्चे सारी बातों से कंफर्टेबल होंगे, एक एक बात आपको समझ में आ गई। क्लियर है? अब मैं बात करता हूं एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड की। ये मैं अपनी तरफ से एडिशन बता रहा हूं, ठीक है। आप देखोगे पीवाईक्यू में भी कभी सवाल नहीं है। तो एक्सपेंशन ऑफ लिक्विड की बात समझो। अगर आप लिक्विड को हीट करना, देखो सॉलिड को तो चलो ठीक है, आग में डाल दी, आग लगा दी, आग गर्म होगा, वो एक्सपेंड करेगा। लेकिन लिक्विड को का टेम्परेचर बढ़ाने के लिए, गर्म करने के लिए आपको ऑब्वियसली बात है उस पानी को, उस लिक्विड को क्या करना पड़ेगा, किसी वेसल में, किसी बर्तन में रख के ही गर्म कर सकते हो। डायरेक्ट उस लिक्विड में माचिस नहीं लगा सकते, गर्म नहीं किया जा सकता। तो लिक्विड भाई उनका खुद का कोई तो कोई शेप, शेप होता नहीं है, तो उन्हें किसी वेसल में, किसी बर्तन में रख के ही गर्म करोगे। लेकिन बर्तन में रख के गर्म, क्या कहते हैं, गर्म करने में दिक्कत यह है ना कि भाई तुमने किसका एक्सपेंशन रीड करना चाह रहे थे, लिक्विड का। लिक्विड को जब वेसल में रख के गर्म कर रहे हो तो वेसल भी तो हीट हो गया, तो वो वेसल क्या करेगा बच्चा, वो एक्सपेंड कर जाएगा वेसल। तो देख रहे हो ये पहले वेसल, ये ओरिजिनल वेसल ये था, लेकिन जब तुमने हीट किया तो वेसल खुद भी एक्सपेंड कर गया। तो अब हीट करने के बाद जो वेसल है वो डॉटेड लाइन से बनाया, तो ये बीच में जो डार्क ग्रीन कलर दिख रहा है ये वो एक एक्स्ट्रा लिक्विड है जो जब वेसल एक्सपेंड किया तो लिक्विड का वो पार्ट जो एक्सपेंडेड वेसल को फिलअप करने में चला गया, उस वो पार्ट मैंने डार्क ग्रीन पर। तो समझ जाओ जब लिक्विड का एक्सपेंशन आप रीड करोगे तुम कैसे समझ में आता कि ये एक्सपेंड किया है कि नहीं। मान लो ये लेवल है, तुमने हीट किया, अगर लेवल ऊपर चला जाता तुम कहते एक्सपेंशन हुआ है, सेम रहता तुम कहते नहीं हुआ है, तो अगर नीचे चला जाता तुम कहते लिक्विड कॉन्ट्रैक्ट हुआ है। क्लियर है। लेकिन जो तुम्हें लेवल लिक्विड राइज करेगा या लिक्विड का जो वॉल्यूम बढ़ा वो तुम एक्चुअली रीड ही नहीं कर पाओगे, क्योंकि वेसल का भी कुछ वॉल्यूम बढ़ गया है, तो कुछ लिक्विड का पार्ट वेसल के जो वेसल जितना फैल गया तो वेसल के एक्स्ट्रा पार्ट में जाके भर जाएगा। तो यहाँ पे आप रियल एक्सपेंशन की बात नहीं करते हो, किसकी बात करते हो, एपरेंट एक्सपेंशन की बात करते हो। तो जो गामा एपरेंट आता है वेसल के लिए, ठीक है, जब वॉल्यूमेट्रिक एक्सपेंशन लिक्विड्स का पढ़ रहे हो तो गामा एपरेंट की बात करते हैं। वो क्या होता है, गामा ऑफ लिक्विड, जो लिक्विड का वॉल्यूमेट्रिक कोफिशिएंट है, माइनस गामा ऑफ वेसल, ठीक है भाई। लिक्विड जितना एक्सपेंड किया उसमें अगर जितना वेसल एक्सपेंड किया मैं वो माइनस कर दूं तो एपरेंट गामा मिलेगा, ठीक है। क्यों माइनस क्यों करना पड़ रहा है, because liquid का वो पार्ट वेस्ट चला जा रहा है, क्यों, क्योंकि वो फिलअप करने में चला जा रहा है जितना वेसल एक्सपेंड किया, तो वेसल जितना एक्सपेंड किया वो माइनस करना पड़ेगा, because उतना लिक्विड का पार्ट तो चला गया वेसल को, वेसल के एक्सपेंशन को फिल करने में, ठीक है। अब सॉलिड्स के लिए गामा किसके बराबर होता है, थ्री अल्फा के बराबर होता है, पिछले में यही बताया, gamma is equal to three alpha, ठीक है। तो वेसल के लिए क्या लिख देंगे बच्चा party, vessel, gamma of vessel की जगह क्या लिख देंगे, थ्री अल्फा। तो गामा एपरेंट क्या हो जाता है, gamma liquid minus three alpha. अब इस पे बेस कैसे सवाल बन सकते हैं, पूछा जा सकता है दोस्त कि बताओ कोई लिक्विड को हीट कर रहे होंगे, गामा की वैल्यू दे देंगे और वेसल का अल्फा दे देंगे, तो तुम सबसे पहले थ्री टाइम्स अल्फा कैलकुलेट कर लोगे। अगर लिक्विड का एक्चुअल गामा जो है वो थ्री अल्फा से बड़ा होगा, मतलब लिक्विड ज्यादा एक्सपेंड करेगा एज कंपेयर टू वेसल, तो उस केस में जो वाटर लेवल क्या करेगा, अप जाएगा, इसलिए मैंने क्या लिखा है, वाटर लेवल विल राइज। दूसरा केस क्या बनता है, जो गामा और थ्री अल्फा है उसमें रिलेशन क्या बनता है कि जब आप सॉल्व करोगे तो देखोगे गामा ऑफ लिक्विड कम आया, लेस देन थ्री अल्फा आया, लेस देन थ्री अल्फा मतलब थ्री अल्फा बड़ा है गामा लिक्विड से, मतलब वेसल ज्यादा एक्सपेंड कर रहा है लिक्विड से, और अगर वेसल ज्यादा एक्सपेंड करेगा तो ओवरऑल ज्यादा पानी चला जाएगा वेसल को फिलअप करने में। तो जब भी थ्री अल्फा गामा लिक्विड से बड़ा होगा उस केस में वाटर लेवल ओवरऑल फॉल करेगा, नीचे आएगा। थर्ड कंडीशन आती है गामा लिक्विड और थ्री अल्फा दोनों बराबर हो, जितना लिक्विड एक्सपेंड कर रहा है उतना ही अगर वेसल भी एक्सपेंड कर जाएगा, उस केस में there will be no change in the water level, water level क्या रहेगा, विल रिमेन सेम, ठीक है। तो गामा अगर लिक्विड का थ्री अल्फा से ज्यादा हुआ तो वाटर लेवल राइज करेगा, थ्री अल्फा से कम हुआ वाटर लेवल फॉल करेगा, गामा ऑफ लिक्विड थ्री अल्फा के बराबर हुआ वाटर लेवल सेम रहेगा, इस तरीके का। अब अगला कंसेप्ट ये आता है, बहुत की कंसेप्ट है बच्चा पार्टी थर्मल एक्सपेंशन को लेके, ठीक है। थर्मल एक्सपेंशन के लिए ये बात ध्यान रखना की पॉइंट है मेरी तरफ से, क्या thermal expansion is like a photographic zoom. कैसा होता है, फोटोग्राफिक जूम जैसा होता है थर्मल एक्सपेंशन, ठीक है। जैसे मान लो कोई फोटो खींच के जूम करते हो, तो जूम करते हो तो क्या होता है, हर एक एस्पेक्ट रेशियो इक्वल रेशियो में बड़ा होता है। मान लो तुमने अपने अपनी सेल्फी ली और अपने थोपड़े को जूम करके बड़ा करके देखा, तो ऐसा तो होगा नहीं थोपड़ा बड़ा हो जाए, आंखें नाक और मुंह छोटा छोटा सा रहे।
आंख भी बड़ी होती है जूम करते हो, नाक भी बड़ी होती है, मुंह भी बड़ा होता है। तो हर एक चीज तुम समझो, मान लो तुमसे बोला है कि इसको थर्मल एक्सपेंशन होने पे इसका क्या होगा, तुम सिंपली फील करो कि तुम इसको मोबाइल में फोटो खींच के इसका जूम कर रहे हो। तो किसी भी चीज को जूम करते हो तो एस्पेक्ट रेशियो मेंटेन होता है, मतलब हर एक चीज अगर किसी को मैग्नीफाई कर रहे हो तो हर एक चीज बड़ी होती है। तो मान लो तुमसे क्वेश्चन में ये पूछ सकता है यहाँ पे कि ये रिंग है जिसमें ये पार्ट छूटा हुआ है और टूट गया है, ये गैप की वैल्यू स्मॉल डी दे रखी है और रेडियस आर दे रखा है। पूछेगा कि अगर ऑन हीट करेंगे बच्चा पार्टी तो डी और आर पे क्या फर्क पड़ेगा, कौन बढ़ेगा कौन घटेगा। तो तुम ये कहो, तुम समझना इसका आंसर क्या जाएगा, जब भी आप इस रिंग को हीट करेंगे तो डी स्मॉल डी जो गैपिंग है वो भी बढ़ेगी और रेडियस आर की वैल्यू भी बढ़ेगी, डी और आर दोनों ही इंक्रीज होके मिलेंगे। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर? ठीक है। अब थर्मल एक्सपेंशन में एक कंसेप्ट आता है बच्चा पार्टी, थर्मल एक्सपेंशन तो पढ़ रहे थे, अब थर्मल एक्सपेंशन में एक कंसेप्ट आता है थर्मल स्ट्रेस का। ये भी बड़ा इंटरेस्टिंग कंसेप्ट है। थर्मल एक्सपेंशन में एक कंसेप्ट आता है थर्मल स्ट्रेस का। अब क्या होता है, यहां पे आप अधिकतर गलतियां कर सकते हो, गलती करने की संभावना है क्या है वो भी मैं बताता हूं। कोई एक फ्री रॉड पड़ी है, ठीक है, उसको जब आप हीट करोगे तो उसकी लेंथ बढ़ जाएगी, उसकी लेंथ बढ़ जाएगी। अब अगर बच्चा पार्टी, अब अगर बच्चा पार्टी मैं बात करूं स्ट्रेस और स्ट्रेन की, मैं यहां पे एक पेज लेके बता दे रहा हूं, हालांकि मैं डिलीट कर दूंगा शॉर्ट नोट से। अगर मैं स्ट्रेन की बात करूं तो क्या बच्चा पार्टी उसे डेल्टा एल बाय एल लिखते थे? तो आपको क्या लगेगा बच्चा पार्टी कि इस फ्री रॉड है, फ्री रॉड है, हीट कर रहे हो तो कुछ एक्सपेंशन मिलेगा, हीट करने के बाद, हीट करने के बाद जो डेल्टा एल मिलती है ऑन हीटिंग, क्या L naught alpha delta T मिलती है। हीट करने से अगर टेम्परेचर डेल्टा टी से बढ़ाओगे तो change in length L naught alpha delta T मिलेगा। यहां स्ट्रेन के फॉर्मूले में पुट कर दोगे तो तुम्हें ऐसा लगेगा कि डेल्टा एल की value L naught alpha delta T upon L की जगह एल नॉट पुट कर दो, ये कट जाएगा, तो स्ट्रेन की वैल्यू अल्फा डेल्टा टी मिलनी चाहिए। बट ऐसा नहीं होता, हमें लगता है कि स्ट्रेन आएगा लेकिन आता नहीं है। क्यों नहीं आता समझना। स्ट्रेस या स्ट्रेन, मेरी बात ध्यान से सुनना दोस्त, बड़ा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। स्ट्रेस या स्ट्रेन दोनों कब आते हैं? जब आप एक एक्सटर्नल फोर्स लगा के किसी की लेंथ को चेंज करना चाहें, किसी की लेंथ को फोर्स लगा के बढ़ाना या घटाना चाहेंगे, तभी स्ट्रेस और स्ट्रेन आएगा। अगर आपने एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगाया तो स्ट्रेस स्ट्रेन नहीं आएगा। तो सिंपली वही फ्री रॉड है, कोई भी एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहा, मतलब यहाँ पे जो इसकी लेंथ इंक्रीज हो रही है उसका रीजन एक्सटर्नल फोर्स नहीं है, वो खुद उस टेम्परेचर बढ़ने की वजह से वो नेचुरली, नेचुरली उसका रिस्पॉन्स है अपनी लेंथ को बढ़ाना। कोई भी चीज अगर नेचुरली होती है तो उसमें स्ट्रेस नहीं आता। अगर कोई एक्सटर्नली आपको रोकेगा, एक्सटर्नली फैक्टर आके एक्सटर्नल फोर्स लगेगा तभी स्ट्रेस आता है। क्योंकि यहाँ पे कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो यहाँ पे कोई उसको बैलेंस करने के लिए इंटरनल फोर्स भी डेवलप नहीं होगा। तो इस केस में ना स्ट्रेस डेवलप होगा ना स्ट्रेन डेवलप होगा। हमें लगता है कि स्ट्रेस स्ट्रेन आना चाहिए because delta L change in length हो रहा है, तो change in length upon original length, strain के फॉर्मूले से हमें लगता है कि स्ट्रेन आना चाहिए, स्ट्रेस आना चाहिए, बट फॉर्मूले से मत देखो, फिजिकली समझो स्ट्रेस स्ट्रेन कब आएगा, जब कोई एक्सटर्नल फोर्स हो। यहाँ कोई एक्सटर्नल फोर्स नहीं है तो ना स्ट्रेस होगा ना स्ट्रेन। अब दूसरा आता है क्लैम्प्ड रॉड। रॉड दो सपोर्ट के बीच में फिक्स है, अब आपने इसको हीट किया। अब हमें लगता क्या है कि भाई हीट भले ही तुम कर दो, जब ये फिक्स है तो ये मूव नहीं कर सकती, ये रॉड के ये दोनों एंड मूव नहीं कर सकते, मतलब लेंथ ऑफ द रॉड तुम्हें क्या दिखेगी, कांस्टेंट दिखेगी, और कांस्टेंट दिखेगी तो तुम्हें लगेगा डेल्टा एल जीरो है, तो यहाँ पे स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों ही नहीं आने, सॉरी दोनों ही नहीं आने चाहिए। लेकिन उल्टा होता है, यहाँ पे आता है, क्यों आता है? क्योंकि इसकी लेंथ बढ़नी चाह रही थी, तुमने जबरदस्ती, नेचुरली इसकी लेंथ बढ़ चुकी है, इन दो क्लैंप ने जबरदस्ती उनकी लेंथ को रोक रखा है। तो जब क्लैम्प्ड रॉड होगी या फिक्स्ड रॉड लिखा होगा क्वेश्चन में तो तुम लोगों को बताओगे हाँ स्ट्रेस और स्ट्रेन दोनों आएगा। स्ट्रेस कितना आएगा, Young's modulus time strain. Stress Young's modulus time strain, strain की वैल्यू कितनी आती है, अल्फा डेल्टा टी। निकाला, स्ट्रेन की वैल्यू क्या आती है, अल्फा डेल्टा टी, अभी निकाल के देखा, डेल्टा एल अपॉन एल। तो इस केस में जब हमें लग रहा है बच्चा पार्टी कि फिक्स है, कोई लेंथ में चेंज नहीं हो रहा, तो हमें लगता है स्ट्रेस स्ट्रेन जीरो होना चाहिए, तो यहाँ होता है। यहां हमें दिख रहा है कि लेंथ बढ़ रही है, हमें लगता है कि होना चाहिए, तो ये जीरो। तो ये समझ लो थोड़ा अलग सा कंसेप्ट है, इसलिए मैंने मेंशन कर दिया। फ्री रॉड के इसमें स्ट्रेस स्ट्रेन दोनों जीरो होता है, और क्लैम्प्ड रॉड होगी तो स्ट्रेस भी आएगा स्ट्रेन भी आएगा। स्ट्रेस कितना होगा, Young's modulus time strain, strain की वैल्यू अल्फा डेल्टा टी होती है। मान लो फोर्स ऑन द रिजिड यहां पे पूछ दिया जाए कि भाई ये दोनों क्लैंप पे कितना फोर्स लगा रही है, रॉड वॉल पे कितना फोर्स लगा रही होगी, तो फोर्स के लिए क्या स्ट्रेस क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, तो एरिया उधर मल्टीप्लाई कर दो, फोर्स की वैल्यू आ जाएगी area of cross section into Young's modulus into alpha into delta T. Delta T क्या है, change in temperature. I hope समझ गए होंगे थर्मल स्ट्रेस। फ्री रॉड के केस में स्ट्रेस स्ट्रेन दोनों जीरो होते हैं, क्लैम्प्ड रॉड के केस में स्ट्रेस स्ट्रेन दोनों नॉन जीरो होते हैं, उनकी वैल्यू होती है। स्ट्रेस की value Young's modulus alpha delta T होती है, स्ट्रेन की वैल्यू सिर्फ अल्फा डेल्टा टी होती है। फोर्स ऑन द वॉल पूछ देगा तो area of cross section into Young's modulus into alpha delta T लिख देंगे। आई होप यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर।
ठीक है, अब एक नेक्स्ट कंसेप्ट आ जाता है इक्विवेलेंट थर्मल कंडक्टिविटी। कई सारी रॉड को सीरीज में अगर जोड़ दिया, जिसमें पहले रॉड की लेंथ अल्फा वन है, अल्फा टू है, अल्फा थ्री, अल्फा, देखो ये जो थ्योरी का पार्ट नहीं है ना एनसीईआरटी में है, बट हाँ इस पे न्यूमेरिकल बनते हैं जो कई बच्चे सॉल्व करने में बहुत समय लगता है। मैंने उसका आपको फॉर्मूला दे दिया, आप चुटकियां बजा के इन फॉर्मूले की हेल्प से आप सॉल्व कर लोगे। ठीक है, अगर कई सारी रॉड दे रखे हैं जिसका थर्मल कोफिशिएंट और लेंथ आपको दे रखी है, तो अल्फा इक्विवेलेंट का फॉर्मूला लिख दिया, L one alpha one plus L two alpha two plus L three alpha three, अब अगर एन रॉड है तो plus L N alpha N upon total length of the rod, L one plus L two plus L three plus L four up to L N. जितनी भी रॉड है सबके लिए L one alpha one plus L two alpha two plus L three alpha three plus L four alpha N करके upon total length L one plus L two, जितनी भी रॉड थी सबकी लेंथ को जोड़ दिया, तो alpha equivalent of the arrangement आ जाता है। जनरली जो सवाल बनते हैं वो किस पे बनते हैं, दो रॉड के कॉम्बिनेशन के लिए बनते हैं। जब भी दो रॉड देखेंगे तो अल्फा इक्विवेलेंट का formula directly L one alpha one plus L two alpha two upon L one plus L two, दो ही रॉड है तो बस ये दोनों टर्म आएंगे शुरू वाले, क्लियर है। तो thermal effective equivalent thermal conductivity की बात करें या equivalent coefficient of thermal expansion की बात करें, equivalent coefficient of thermal expansion की बात करें तो ये फॉर्मूला आ जाता है। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर। आगे बढ़ जाते हैं नेक्स्ट चीज पे, क्वेश्चंस कॉर्नर पे। ये एक बड़ी अच्छी चीज मैंने तुम्हें बताई, ये सेम कंसेप्ट है, छोटा सा कंसेप्ट है, 2019 में, 2016 में, 1999 में आपसे चीजें पूछी गई हैं। सॉल्व करने में बहुत टाइम लगेगा अगर आप कंसेप्चुअली जाएंगे, बट मैंने इसका एक की पॉइंट आप लोग के लिए बना दिया है। दोबारा इस तरीके की लैंग्वेज या इस तरीके का सवाल कभी भी आएगा आप चुटकियां बजा के सॉल्व करेंगे। कैसे? चुटकियां बजा। तो जब समझना बच्चा पार्टी, अगर आप क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हैं अपनी शीट में भी, होमवर्क में भी या पीवाईक्यू में भी, कभी भी करें, अगर लैंग्वेज में लिखा आपको कई सवाल मिल जाएंगे। Effective length will be independent of temperature. दो रॉड होंगे, उनके कॉम्बिनेशन की बात कर रहा होगा और बोला होगा कि जो नेट टोटल लेंथ हमारी है, टोटल कॉम्बिनेशन जो बन रहा है वो उसकी जो लेंथ है वो टेम्परेचर वेरी करने पे चेंज नहीं हो रही। तो effective length will be independent of temperature कब होगी? तब होगी जब L one alpha one की value minus times L, L two alpha two. मान लो दो रॉड है, पहले की length L one coefficient of thermal expansion alpha one, दूसरे की rod L two coefficient of thermal expansion alpha two. तो अगर ये कॉम्बिनेशन इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर बताना है, इस कॉम्बिनेशन की ओवरऑल लेंथ को इंडिपेंडेंट ऑफ टेम्परेचर बनाना है, तो एल वन अल्फा वन की value minus times L two alpha two के बराबर होनी पड़ेगी। ये कंडीशन लगाइए, बहुत सारे सवाल है, पीवाईक्यू की किताब उठाना, ये तीनों सवाल करके देखना, चुटकियां बजा के हो जाएंगे तुमसे।
ठीक है, अब मैं बात करता हूं नेक्स्ट कंसेप्ट की, that is bimetallic strip के कौन के कंसेप्ट। तो समझना बच्चा पार्टी, दो स्ट्रिप हैं डिफरेंट मटेरियल के लिए। यहां पे जैसे मैंने एल्युमिनियम और कॉपर ले लिया, ठीक है, दो स्ट्रिप्स हैं डिफरेंट मटेरियल्स की, अगर वो एंड टू एंड कनेक्टेड है, अगर उन्हें हीट करोगे, अब हीट करोगे तो भाई देखो एल्युमिनियम और कॉपर या फिर जो भी मेटल थे, मेटल वन और टू मैं बोलता हूँ, ठीक है, तो दोनों अलग अलग, दोनों की थर्मल एक्सपेंशन कोफिशिएंट होगा, अल्फा की वैल्यू दोनों के लिए अलग होगी, तो दोनों अलग अलग एक्सपेंड होना चाहेंगे। लेकिन चूंकि दोनों के ये एंड्स बाध्य हैं, एक साथ जुड़े हुए हैं, वेल्डेड हैं, तो वो अलग नहीं हो सकते। तो क्या होता है, डिपेंड करता है कि अल्फा क्या है। अगर मान लो एल्युमिनियम का अल्फा ज्यादा होता कॉपर से, तो जिसका अल्फा ज्यादा होगा वो कॉन्वेक्स साइड पे होगा, ऊपर की साइड पे। कॉन्वेक्स साइड समझते हो, ये वाली साइड को कॉन्वेक्स करते हैं, जिसमें गड्ढा हो जाता है उसे कॉन्केव कहते हैं, गड्ढे वाली साइड को कॉन्केव कहते हैं, ऊपर पहाड़ टाइप की जो शेप होती है उसे कॉन्वेक्स कहते हैं, ठीक है। तो जिसका अल्फा ज्यादा होगा वो ऊपर साइड पे आएगा, कॉन्वेक्स साइड पे आएगा, सिंपली ऊपर क्या मतलब कॉन्वेक्स साइड पे आएगा। तो अगर अल्फा, एल्युमिनियम का अल्फा ज्यादा हुआ कॉपर से, तो ऊपर एल्युमिनियम कॉन्वेक्स साइड पे आ जाएगा और गड्ढे वाली साइड में कॉपर आ जाएगा। और वहीं अगर बच्चा पार्टी कॉपर का थर्मल कोफिशिएंट, अल्फा की value copper, alpha of copper alpha of aluminium से बड़ा हुआ, तो जिसका अल्फा बड़ा होता है वो कॉन्वेक्स साइड में आता है। तो क्योंकि कॉपर का अगर अल्फा बड़ा होता तो कॉपर कॉन्वेक्स साइड में आ जाता। क्लियर? तो जिसका अल्फा बड़ा होगा वो कॉन्वेक्स साइड में जाएगा और जिसका छोटा होगा वो कॉन्केव साइड में जाएगा। तो बाई मेटालिक स्ट्रिप पे सिर्फ सिंपल यही सवाल पूछेगा कि बेंडिंग किधर होगी, तुम्हें सिर्फ अल्फा को कंपेयर करना होगा कि किसका बड़ा है किसका छोटा है। जिसका अल्फा बड़ा होगा वो कॉन्वेक्स साइड में होगा, जिसका अल्फा छोटा होगा वो कॉन्केव साइड में होगा। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे। अब नेक्स्ट कंसेप्ट आते हैं इसमें हीट के। तो समझना बच्चा पार्टी, हीट होता क्या है, फिर आगे की बात। तो हीट किसे कहते हैं? Flow of energy due to temperature difference. Temperature difference की वजह से जो एनर्जी का फ्लो होता है उसे हम हीट कहते हैं। हीट की यूनिट की बात करें तो जूल होती है इसकी एसआई यूनिट और अर्ग्स होती है इसकी सीजीएस यूनिट। लेकिन जूल और अर्ग दोनों से ज्यादा कॉमनली यूज्ड जो यूनिट है वो है कैलोरी। वो क्या है बच्चा पार्टी? कैलोरी। तो वन जूल और अर्ग के बीच में रिलेशन देखें तो one joule is equal to ten to the power minus seven ergs होता है, लेकिन जो प्रैक्टिकल यूनिट होती है वो कैलोरी होती है। तो सबसे ज्यादा रिलेशन जो यूज करने वाली यूनिट होती है हीट के लिए वो कैलोरीज होती है। और एसआई यूनिट क्या है? जूल है। कैलकुलेशन में न्यूमेरिकल्स में हम हमेशा कौन सी यूनिट पुट करते हैं? एसआई यूनिट। तो वन कैलोरी ऑफ जूल में रिलेशन पता होना चाहिए। तो वन कैलोरी किसके बराबर होता है? फोर पॉइंट टू जूल के बराबर होता है। वन कैलोरी किसके बराबर होता है? फोर पॉइंट टू जूल।
क्लियर है? अब पूरी हीट का सबसे इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आ गया, Q is equal to delta Q is equal to M S delta T. Delta Q क्या है? हीट। हीट क्या होता है? एनर्जी का वो फ्लो जो टेम्परेचर डिफरेंस की, ये टर्म इंपॉर्टेंट है, कभी भी हीट करंट या हीट फ्लो की बात हो रही है तो उसकी वजह हमेशा टेम्परेचर डिफरेंस ही होगी। मान लो मैंने चांटा रसीद के तुम्हारे गाल पे मार दिया, तुम्हारे गाल गर्म हो गए, एक एनर्जी मिली तुम्हारे गालों, बट उस गालों, तुम्हारे गालों पे एनर्जी मिलने का जो वजह है वो टेम्परेचर डिफरेंस नहीं है, मेरे हाथ की काइनेटिक एनर्जी। तो उस केस में जो तुम्हें एनर्जी मिले उसे तुम हीट नहीं कहोगे। हीट तभी कहोगे जब क्या होगा, टेम्परेचर डिफरेंस होगा। मान लो तुम बुलेट चला रहे हो बिल्कुल पर, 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 और बुलेट का साइलेंसर तुम उतरे हो, बुलेट का साइलेंसर तुम्हारी टांगों में चिपक गया है, हल्का सा टच हो गया, तब जो तुम्हें एनर्जी फ्री फील होगी और तुम्हारे जो चीख निकलेगी, उस एनर्जी के फील होने का, उस वक्त जो एनर्जी ट्रांसफर हुई उसे हीट जरूर कहेंगे, because वो किस वजह से हुई, बुलेट का साइलेंसर और तुम्हारी जो स्किन थी उनके बीच में टेम्परेचर डिफरेंस था। टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से जब भी एनर्जी फ्लो होगा तो उसे हीट कहेंगे, बाकी किसी और वजह से एनर्जी अगर फ्लो होती है तो उसे हीट नहीं कहते हैं। I hope दोनों एग्जाम्पल क्लियर होंगे, लड़कों को तो खास तौर से। तो delta Q is equal to M into S into delta T होता है। डेल्टा क्यू क्या होता है? Heat, that is energy flown. M क्या होता है? मास ऑफ सब्सटेंस। एस क्या होता है? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, ठीक है, क्या होता है? स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी। और डेल्टा टी क्या हो गया? Change in temperature. Clear है? अब ये एस जो आया स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी, इस पे काफी चर्चा कर लेते हैं। neet 2020 में स्पेसिफिक हीट पूछी गई है, 1990 में भी स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी पूछी गई है। तो स्पेसिफिक हीट अगर इस फॉर्मूले से मैं देखूं तो डेल्टा क्यू को एम डेल्टा टी से डिवाइड कर दो तो स्पेसिफिक हीट आ जाएगी। क्या डेफिनेशन क्या होती है इसकी? Heat required to raise the temperature of unit mass of substance by unit degree. Unit mass of substance के टेम्परेचर को यूनिट डिग्री से टेम्परेचर बढ़ाने के लिए जो इतनी टोटल हीट होगी उसे स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी कहते हैं। क्या होता है? Total heat upon total mass on total temperature difference, delta Q upon M delta T specific heat होती है। यूनिट की बात करें तो जूल पर केजी पर केल्विन होता है या फिर जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस कहते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है बच्चा पार्टी, आपकी टाइम को एग्जाम में बहुत टाइम बचाएगी। पर केल्विन और पर डिग्री सेल्सियस दोनों ही एसआई में मैं काउंट कर ले रहा हूं। क्यों? डिग्री सेल्सियस तो एसआई टर्म नहीं है, क्यों मैं मान ले रहा हूं डिग्री सेल्सियस तो सीजीएस है। इसलिए जब मैं चेंज की बात करता हूं दोस्त, तो जो change in temperature Celsius scale में आता है वही हमेशा केल्विन में आता है। जब आप फाइनल माइनस इनिशियल की वैल्यू भले ही केल्विन में निकालें चेंज, या चेंज की वैल्यू आप डिग्री सेल्सियस में निकालें, बात पर।
तो जब भी हीट ट्रांसफर वाला चैप्टर होगा और चेंज डेल्टा टी फॉर्मूले में आ रहा हो, जिस जिस फॉर्मूले में डेल्टा टी आता है आप डिग्री सेल्सियस और केल्विन के चेंज के बारे में नहीं सोचेंगे। जो डिग्री सेल्सियस में डिफरेंस आएगा वही डिफरेंस हमेशा केल्विन स्केल पे भी आएगा। तो इस जगह पे आप टाइम अपना वेस्ट नहीं करेंगे, मैं अलग से बता रहा इसकी यूनिट इसीलिए जूल पर केजी पर केल्विन बोले या जूल पर केजी पर डिग्री सेल्सियस कहें, एक ही बात होती है। Because जब मैं चेंज की बात करता हूं तो जितना डिफरेंस चेंज डिग्री सेल्सियस में आता है हमेशा उतना ही डिफरेंस केल्विन में भी आता है। कॉमनली यूज यूनिट जो है कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस है। कॉमनली अगर मैं बात करूं तो एनर्जी की क्या हो गई, कैलोरी ग्राम पर डिग्री सेल्सियस होती कॉमनली। अब मैं कुछ डेटा है जो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं, प्लीज याद रखिए। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर जो होती है, स्पेसिफिक कैपेसिटी ऑफ वाटर जो होती है, स्पेसिफिक हीट कैपेसिटी वाटर की होती है वन कैलोरी पर ग्राम पर degree Celsius. One calorie पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस, कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस एक बार को भूल भी जाओ। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर वन होती है, नंबर तो ध्यान रख सकते हो। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर क्या होती है, वन होती है। तो वन कैलोरी पर ग्राम पर डिग्री सेल्सियस होती है। अगर मैं जूल पर केजी में बात करूं तो forty two hundred joule पर केजी पर केल्विन के बराबर। स्पेसिफिक हीट ऑफ आइस और स्टीम दोनों की बराबर होती है, कितनी होती है, zero point five. Specific heat of water कितनी होती है, वन, और स्पेसिफिक हीट ऑफ स्टीम और आइस किसके बराबर होती है, जीरो पॉइंट फाइव। देख रहे इन कैलोरीज पर ग्राम पर कैलोरी। कैलोरी वाली ही यूनिट ध्यान रखो, तुम जूल वाली भूल भी जाओ। तो वाटर में वन होती है और आइस और स्टीम की 0.5 होती है। कैलोरी में आंसर निकाल लेना, मान लो फाइनली जूल में पूछा है तो जितने भी कैलोरी आए उसे 4.2 से मल्टीप्लाई कर दो, तुम्हारा काम खत्म। स्पेसिफिक हीट ऑफ वाटर और स्पेसिफिक हीट ऑफ आइस और स्टीम याद रखना। वाटर की वन होती है, आइस और स्टीम की 0.5 होती है। सिंपल है, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। एक ही फॉर्मूला है हीट के लिए कि कितनी हीट लगेगी, Q is equal to M S delta T। इसमें आपको वैल्यूज पुट करते रहनी है। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर होंगे। ठीक है, अब इसके बाद समझना बच्चा पार्टी, फेज चेंज की बात करते हैं और लेटेंट हीट की बात। तो वो तो हो गई स्पेसिफिक हीट। स्पेसिफिक हीट क्या होती है? टेम्परेचर जब बढ़ रहा होता है, जब टेम्परेचर चेंज हो रहा होता है, तब जो हीट होती है, किसी भी यूनिट मास ऑफ सब्सटेंस की यूनिट डिग्री टेम्परेचर बढ़ाने से जो हीट रिक्वायर्ड होगी उसे स्पेसिफिक हीट कहा। लेकिन लेटेंट हीट क्या होती है? Heat required to change the phase of the substance. समझो जीरो डिग्री सेल्सियस पे आइस भी एग्जिस्ट करती है और जीरो डिग्री सेल्सियस पे वाटर भी एग्जिस्ट करता है। तो आइस से वाटर में तुम्हें कन्वर्ट करने के लिए कुछ एनर्जी देनी पड़ेगी, वही एनर्जी क्या होगी? लेटेंट हीट होगी। तो जब भी आपको हीट देनी पड़े जब बॉडी का टेम्परेचर ना चेंज हो रहा हो बट क्या हो रहा हो, उसका फेस चेंज हो रहा हो, सॉलिड टू लिक्विड आ रही हो या लिक्विड टू गैस आ जा में कन्वर्ट कराने के लिए जो एनर्जी देनी पड़ती है उसे लेटेंट हीट कहते हैं। तो आता है heat required to change the phase of unit mass of substance को लेटेंट हीट कहा जाता है। अब इसका भी डेटा आप वाटर के लिए ध्यान रखें। Latent heat of fusion, fusion मतलब होता है सॉलिड टू लिक्विड। तो latent heat of fusion for water क्या होता है, जब आइस से वाटर में कन्वर्ट करोगे तो 80 कैलोरीज पर ग्राम होता है। और वहीं लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन की बात करें तो 540 कैलोरी पर ग्राम होती है। वेपराइजेशन मतलब वाटर टू गैसियस फेस में, मतलब वाटर टू स्टीम जब कन्वर्ट हो रहा होगा, 100 डिग्री सेल्सियस का वाटर जब स्टीम में कन्वर्ट होगा तो लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन काम आती है, जिसकी वैल्यू 540 कैलोरीज पर ग्राम होती है। और जब आइस टू वाटर कन्वर्जन हो रहा था तो लेटेंट हीट ऑफ फ्यूजन काम आती है, जिसकी वैल्यू 80 कैलोरीज पर ग्राम होती है। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे, क्लियर। जब भी फेस चेंज हो रहा होगा तो जो हीट का फॉर्मूला आप यूज करेंगे, जब भी फेस चेंज का प्रोसेस हो रहा होगा तो हीट का जो फॉर्मूला आएगा वो कितना आएगा बच्चा पार्टी, हीट का जो फॉर्मूला यूज होगा वो क्या होगा, delta Q is equal to mass times latent heat, delta Q is equal to M into L. Clear है? NEET 2016 में भी लेटेंट हीट पे सवाल आया है, 2012 में भी सवाल आया। अब वाटर के लिए हीट गिवन और टेम्परेचर का अगर मैं ग्राफ बनाऊं तो कैसा आएगा, इस बात को मैंने प्लॉट करा। मान लो कोई वाटर का सैंपल है, आइस सैंपल है माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस। जब माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस की आइस को तुम हीट दोगे तो क्या होगा, हीट, हीट दोगे तो उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, माइनस बीस से माइनस उन्नीस आएगा, माइनस पंद्रह आएगा, माइनस दस आएगा, माइनस पंद्रह आएगा, माइनस दस आएगा, माइनस आठ, करते करते एकदम से जीरो पहुंच जाएगा। थोड़ी देर बाद करते करते कहाँ पहुंच जाएगा बच्चा पार्टी, टेम्परेचर कहाँ पहुंच जाएगा, जीरो। जब एक बार तुम हीट देने लगे और वो जीरो पे पहुंच गया, जीरो पे पहुंचने के बाद उसकी टेम्परेचर, जब आप हीट और देंगे तो उसका टेम्परेचर ऊपर नहीं जाएगा, बट थोड़ी देर तक वो क्या होगा बच्चा पार्टी, ये आइस जो होगी अब पिघलेगी पिघलेगी पिघलेगी, कहाँ पहुंचेगी, इस पॉइंट पे पहुंच के पूरी की पूरी वाटर बन जाएगी। जब एक बार पूरी की पूरी आइस वाटर में कन्वर्ट हो जाएगी, उसके बाद आप फर्दर और हीट देते हो तो वापस का टेम्परेचर बढ़ना शुरू होगा, जीरो से बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा बढ़ता जाएगा, कितना पहुंचेगा, 100 डिग्री सेल्सियस पे। 100 डिग्री सेल्सियस से ऊपर वाटर का टेम्परेचर कभी नहीं जा सकता। अब 100 डिग्री सेल्सियस पे आप फिर से अगर आप हीट दोगे तो क्या होगा, उसका फेस चेंज होगा और पूरा का पूरा वाटर किसमें चेंज हो जाएगा, स्टीम में। और इसके बाद भी अगर आप हीट देते हो, जब पूरी की पूरी वाटर स्टीम में चेंज हो जाती है, उसके बाद भी अगर आप हीट देते हो तो ग्राफ फर्दर फिर ऊपर की तरफ और जाएगा, ग्राफ फिर फर्दर ऊपर की तरफ और जाएगा।
इस तरीके से क्लियर है। तो माइनस ट्वेंटी डिग्री की आइस थी, आपने हीट दी तो टेम्परेचर बढ़ा, बढ़ते माइनस बीस से बढ़ेगा माइनस पंद्रह, माइनस दस, माइनस पाँच, जीरो, जीरो पे आ गया। अब वो पूरी की पूरी आइस यहाँ से क्या होगी, पिघलना शुरू होगी, हीट देते जा रहे हो, यहाँ तक आते आते पूरी आइस पिघल के वाटर हो चुकी है, ठीक है। अब वाटर जब पूरा का पूरा आइस पिघल के वाटर हो चुकी है, अब फिर से और फर्दर हीट दोगे तो अब टेम्परेचर भी बढ़ेगा, बढ़ते बढ़ते जीरो से सौ पहुंच जाएगा। सौ पे एक बार जब वाटर पहुंच गया तो अब क्या होगा बच्चे, फर्दर अगर फिर उसके बाद भी तुम हीट देते रहे तो क्या होगा, वाटर कन्वर्ट होना शुरू करेगा स्टीम में, स्टीम में, स्टीम। यहां पहुंच के पूरा का पूरा वाटर अब स्टीम में कन्वर्ट हो चुका है। फर्दर और हीट दोगे तो क्या होगा, उसका फर्दर और टेम्परेचर बढ़ेगा। तो ये ग्राफ आता है हीट वर्सेस टेम्परेचर का फॉर ए वाटर। अब मैं बात करता हूं कंसेप्ट की, किसकी, कैलोरीमेट्री की कंसेप्ट। तो कैलोरीमेट्री का बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है। क्या है, सिंपल सी बात है, एक ठंडा एक गर्म, एक ठंडा और एक गर्म को तुम मिलाओगे तो एक मिक्सचर तैयार होगा। तो जो मिक्सचर का टेम्परेचर होगा वो ठंडे और गर्म दोनों के बीच का होगा। जो गर्म वाला ऑब्जेक्ट होगा वो हीट सप्लाई करेगा, ठंडा वाला एब्जॉर्ब करेगा, दोनों मिक्स होके किसी फाइनल टेम्परेचर पे, मिक्सचर के टेम्परेचर पे आ जाते हैं। ये एक्सपेरिमेंट कैलोरीमेट्री का आप में से सभी ने किया होगा। जिसने कभी भी गलती से भी एक बार सर्दियों में नहाया होगा तो कैलोरीमेट्री का एक्सपेरिमेंट जरूर किया होगा। भाई एक क्या कहते हैं, बकेट में तुम्हारा मान लो गर्म पानी है, एक में थोड़ा ठंडा पानी है, तो तुम क्या गर्म क्या होता है, इतना गर्म होता है कि स्किन जला दे, ठंडा इतना क्या कहते हैं ठंडा होता है कि रूह कपा दे तुम्हारी। तो क्या करते हो, गर्म और ठंडे को दोनों को मिक्स करते हो तो बीच वाला कोई टेम्परेचर आ जाता है जिससे तुम्हारी स्किन कंफर्टेबल होती है, अच्छी लगती है। तो वही कैलोरीमेट्री का कंसेप्ट है। कोल्डर ऑब्जेक्ट और एक हॉट ऑब्जेक्ट को मिला दोगे मिक्सचर बनेगा, मिक्सचर का जो टेम्परेचर होगा कोल्ड और हॉट के बीच में होगा। तो सवाल वही आता है मिक्सचर का टेम्परेचर निकालने के लिए। 2016, 2014, 1998, 1999 में ये सवाल पूछे गए। ध्यान करो, उस तरह के सवाल पूछे होंगे कि 10 ग्राम आइस है माइनस टेन डिग्री सेल्सियस पे, उसे मिला दिया 20 ग्राम वाटर से जो कि 80 डिग्री सेल्सियस पे था, बताओ मिक्सचर का टेम्परेचर क्या होगा। इस तरीके के सवाल आपने कई बार जब पढ़ा होगा कैलोरीमेट्री तो कर रखा होगा। तो वही सारे सवाल दो पूछे गए हैं चार सालों में neet की हिस्ट्री में कैलोरीमेट्री के कंसेप्ट पे। I hope यहाँ तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे एंड क्लियर भी होंगे। मैं स्क्रीन के सामने से हट जा रहा हूं, देख लीजिए। अब नेक्स्ट कंसेप्ट पे आते हैं, दैट इज हीट ट्रांसफर। तो हीट ट्रांसफर, हीट को ट्रांसफर करने पे क्या मोड्स होते हैं उन पे चर्चा की गई है इस पार्ट में। तो हीट ट्रांसफर के तीन मोड होते हैं, कंडक्शन, कन्वेक्शन एंड रेडिएशन। तीनों में बेसिक अंतर क्या होता है, जो कंडक्शन होता है इसके लिए मटेरियल मीडियम की नीड होती है, लेकिन मटेरियल मीडियम खुद हीट को लेके नहीं जाता।
जब भी कंडक्शन में हीट ट्रांसफर होता है तो क्या होता है बच्चा पार्टी, जब आपने एक एंड पे हीट दी तो वो जो मॉलिक्यूल होगा वो अपनी ही लोकेशन पे अपनी वाइब्रेशन करना बढ़ा देगा, वाइब्रेशन की फ्रीक्वेंसी बढ़ जाएगी उसकी। तो वाइब्रेशनल स्पीड बढ़ जाएगी तो क्या होगा, पड़ोसी से कोलिजन और ज्यादा number of number of collision पड़ोसी मॉलिक्यूल से बढ़ जाएंगे। तो हर एक मॉलिक्यूल अपनी जगह वाइब्रेट करता करता दूसरे पड़ोसी मॉलिक्यूल से टकरा टकरा के टकरा टकरा के उसको एनर्जी देता रहता है, लेकिन अपनी जगह से उठ के दूसरी जगह पे नहीं जाता। तो वही नीड मटेरियल मीडियम और कोलिजन ऑफ मॉलिक्यूल की वजह से एनर्जी का ट्रांसफर होता है, मॉलिक्यूल खुद एक जगह से उठ के दूसरी जगह नहीं जाता इन कंडक्शन। कन्वेक्शन की अगर मैं बात करूं तो कन्वेक्शन क्या होता है, कन्वेक्शन में भी मटेरियल मीडियम की नीड होती है, लेकिन यहां पे मीडियम खुद उठ के जाता है। आप समझिए बच्चा पार्टी, अगर कभी पानी को गर्म किया हो आपने, ठीक है, एक ट्रांसपेरेंट वेसल में लेके करना, तो पानी क्या होता है, गर्म होते ही ऊपर आने लगता है। तो क्यों आता है जब ऊपर, क्या होता है, जब नीचे वाला पानी है उसे जब आप गर्म करोगे तो उस क्या होगा, एक्सपेंड करेगा, जिसका वॉल्यूम किसी भी मॉलिक्यूल का अगर बढ़ेगा तो डेंसिटी क्या होता है, मास अपॉन वॉल्यूम, वॉल्यूम बढ़ाएंगे डेंसिटी कम होगी। फ्लूइड्स चैप्टर में आप पढ़ चुके हैं, जिसकी भी डेंसिटी कम होती है वो ऊपर होता है और हैवी डेंसिटी वाला ऑब्जेक्ट नीचे होता है। तो मॉलिक्यूल क्या होता है, जो जो गर्म होता जाता है उसकी डेंसिटी बढ़ती, डेंसिटी घटती चली जाती है। डेंसिटी घटने की वजह से वो हल्का हो जाता है, वो ऊपर जाता है, ऊपर से भारी मॉलिक्यूल्स नीचे आते हैं। तो इस प्रोसेस में, कन्वेक्शन के प्रोसेस में मॉलिक्यूल एक जगह से उठ के दूसरी जगह जा रहे होते हैं। उनके नेचुरली जाने की वजह क्या होती है, पहली होती है डेंसिटी का डिफरेंस और दूसरा ग्रेविटी, ठीक है। तो कंडक्शन में मटेरियल मीडियम की नीड होती है, एक्चुअल ट्रांसफर ऑफ मास होता है एक जगह से जगह, और क्या होता है, density difference and gravity, natural convection density difference and gravity की वजह से होती है। इसी वजह से कन्वेक्शन के प्रोसेस, इस लॉजिक की वजह से कभी भी अगर घर में आपके एसी लगाया जाता है तो हाइट पे लगाया जाता है, कभी नीचे नहीं लगाया जाता फ्लोर पे। रीजन क्या होता है, एसी जब ठंडी हवा फेंकेगा तो ठंडी हवा मतलब जिसका टेम्परेचर कम होता है, ठंडी हवा का डेंसिटी क्या होती है, ज्यादा। तो ठंडी ठंडी हवा जो आपने ऊपर से फेंकी गई तो वो क्या होगी, भारी तो तुरंत नीचे आएगी और नीचे की जो गर्म हवा होगी वो हल्की होगी, वो ऊपर जाएगी। जब वो ऊपर जाएगी एसी की ठंडी हवा से कांटेक्ट में आएगी, फिर वो ठंडी होकर नीचे आएगी। तो इस तरह से पूरी हवा सर्कुलेट होती रहती है एसी चलाने पे। तो हवा सर्कुलेट मतलब मॉलिक्यूल्स खुद एक जगह से दूसरी जगह जा रहे हैं, मतलब प्रोसेस क्या हो रहा है, convection. On a counter part अगर आपने हीटर आपके घरों में सर्दियों में चलाया जाता है तो हीटर कभी भी हाइट पे रख के नहीं चलाया जाता, बिस्तर के नीचे रख के चलाया जाता है या फ्लोर पे रख के। उसका भी रीजन वही है कि जब हीटर हीट करेगा गर्म हवा देगा, तो गर्म हवा कैसी होती है दोस्त, हल्की होती है। तो नीचे से हल्की हवा क्या करेगी बच्चा पार्टी, ऊपर जाएगी और ऊपर की भारी हवा नीचे आएगी। हम ऊपर से भारी हवा नीचे आती जाएगी, नीचे की हल्की हवा ऊपर जाएगी, इस तरह से पूरा कमरा गर्म हो जाता है। लेकिन वही मान लीजिए आपने हीटर को क्या किया बच्चा पार्टी, हाइट पे लगा दिया, तो वो जब हीट करेगा गर्म हवा देगा। गर्म हवा कैसी है, हल्की, ऊपर ही रहनी चाहिए। तो अगर हीटर को आप हाइट पे लगा देंगे तो ऊपर छत वाला पार्ट तो गरम गरम हो जाएगा और नीचे जहां आप है वहां पे आपको ठंडी लग रही होगी। तो जाने अनजाने में ही सही, लेकिन फिजिक्स बहुत अच्छे तरीके से तुम लोग यूज करते रहते हो। अब third mode of heat transfer की बात मैं करता हूं, that is radiation. Radiation को किसी मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं होती। रेडिएशन को ट्रेवल करने के लिए किसी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है। रेडिएशन वैक्यूम में भी ट्रेवल कर सकती हैं। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है डे टू डे लाइफ में हम डेली देखते हैं कि सन से जो सनलाइट है हम तक पहुंच रही है। थोड़ी देर धूप में खड़े रहो, ठीक है, गर्म हो जाओगे, ठीक है, तुम्हें एक एनर्जी मिल जाएगी। तो वो एनर्जी जो सन की वजह से आ रही है, अब देखो पूरा जो यूनिवर्स है, अर्थ के बाहर तो एटमॉस्फेयर है नहीं, वहां तो वैक्यूम है, तो वैक्यूम से ट्रेवल होके आई ना, तो दैट मीन्स रेडिएशन को ट्रांसफर होने के लिए किसी मीडियम की रिक्वायरमेंट नहीं है, वैक्यूम में ट्रेवल कर सकते हैं। और रेडिएशन किस फॉर्म में ट्रेवल करती है, in the form of electromagnetic wave से फॉर्म में करती है। और ईएम वेव में अगर फॉर्म के फॉर्म में ट्रेवल करती है तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव मतलब लाइट, लाइट किस स्पीड से करती है, तो थ्री इंटू टेन टू, तो रेडिएशन ट्रेवल करती है three into ten to the power eight metre per second की स्पीड से। I hope conduction, convection and radiation तीनों प्रोसेस में आप क्लियरली डिस्टिंग्विश होंगे कि क्या अंतर है। कंडक्शन और कन्वेक्शन में मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट है, लेकिन कंडक्शन में डिफरेंस क्या है, कंडक्शन में मॉलिक्यूल सिर्फ अपनी जगह पे वाइब्रेट कर रहे हैं और कोलिजन कर करके दूसरे को एनर्जी दे रहे हैं, खुद उठ के एक जगह से दूसरी जगह नहीं जा रहे। कन्वेक्शन में क्या हो रहा है, डेंसिटी डिफरेंस जनरेट हो रहा है, मॉलिक्यूल खुद एक जगह से उठ के दूसरी जगह जा रहे हैं, तो एक एक्चुअल ट्रांसफर ऑफ मास हो रहा है कन्वेक्शन में। उस होने की, नेचुरली होने की वजह क्या है, डेंसिटी डिफरेंस का ओरिजिनेट होना और दूसरा ग्रेविटी के प्रेजेंट होना। क्लियर है दोस्त? ये तो हो गई थ्योरेटिकल बातें। अब न्यूमेरिकल बातें करते हैं बच्चा पार्टी थोड़ी इस पे टॉपिक पे। तो सबसे पहले आता है कंडक्शन का टॉपिक, जिस पे आप देखेंगे 2015, 2019 और 2001 में सवाल पूछे गए हैं। तो अगर मैं हीट के कंडक्शन की बात करूं और इलेक्ट्रिकल कंडक्शन की बात करूं, दोनों एक ही हैं। तो करंट इलेक्ट्रिसिटी में current is equal to voltage upon resistance सीखा था। रेजिस्टेंस की value rho L by A, rho की जगह कंडक्टिविटी लगा दे तो one upon sigma L by, same चीज डिट्टो। मतलब अगर करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ रखा है इसमें एक भी सवाल न्यूमेरिकल तक में डिफरेंस नहीं है, न्यूमेरिकल सेम, थ्योरी सेम, सब बस तुम्हें अल्फाबेट बदल देने हैं, ठीक है। तो कंडक्शन वाला प्रोसेस जिसमें मटेरियल मीडियम की रिक्वायरमेंट होती है, उसमें जो फॉर्मूला बनता है हीट करंट को कैपिटल एच, जैसे इलेक्ट्रिकल करंट होता था I D Q by D T, charge upon time लिखते थे, वैसे ही कैपिटल एच जो होता है वो हीट करंट हो गया D Q by D T, rate of heat flow.
किसके बराबर होता है? Delta T, temperature difference upon thermal resistance. जैसे इलेक्ट्रिकल करंट की अगर मैं बात करूं, इलेक्ट्रिकल करंट की बात करूं तो potential difference V2 minus V1 upon R लिख देते हो, V2 minus V1 upon R लिख देते हो। एक मिनट दोस्त, अगर मैं इलेक्ट्रिकल करंट की बात करूं तो delta V upon delta V2 minus V1 potential difference upon R लिखते हो, ठीक है। मैं एक नया पेज लेके समझा दे रहा, बाद में उसे हटा दूंगा। जैसे मान लो तुमने करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ा था दोस्त, ठीक है, तो वहां पे करंट को क्या लिखते थे दोस्त? पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस लिख देते थे। वैसे ही यहाँ पे इलेक्ट्रिकल करंट की जगह हीट करंट आता है, जिसे एच लिखते हैं। पोटेंशियल डिफरेंस की जगह टेम्परेचर डिफरेंस लिख दोगे और रेजिस्टेंस की जगह आर थर्मल लिख दोगे। सेम फॉर्मूले जो तुमने वहां पढ़े हैं, बस वो वहां पे करंट I को तुम रिप्लेस कर दो एच से, और जो इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी सिग्मा होती थी उसे तुम के से रिप्लेस कर दो, सारे के सारे, और पोटेंशियल डिफरेंस को तुम रिप्लेस कर दो टेम्परेचर डिफरेंस डेल्टा टी से। जो चीज तुमने करंट इलेक्ट्रिसिटी पढ़ी सारी चीज एज इट इज वाली है, बस इन शब्दों को रिप्लेस कर देना, सारी चीजें वही हैं, कुछ नया नहीं है यहाँ पे। तो कंडक्टिविटी की बात करें, इलेक्ट्रिकल कंडक्ट, thermal कंडक्टिविटी की D Q by D T, delta T upon delta R upon thermal resistance R T H. Delta T मतलब पोटेंशियल डिफरेंस अपॉन रेजिस्टेंस लिखते हो करंट, वैसे delta T upon R thermal, ठीक है। तो delta T upon R thermal, R thermal की वैल्यू क्या होती है? एल अपॉन के, के ऊपर चला जाएगा तो K A into delta T upon L. ये हीट करंट की बात समझना। जैसे मान लो कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस है, यहाँ वोल्टेज V2, यहाँ V1, तो करंट क्या फ्लो होगी? V2 minus V one upon R. वैसे ही मान लो ये रॉड है, यहाँ टेम्परेचर T1, यहाँ T2, तो यहाँ पे जो करंट फ्लो होगी हीट करंट H, वो कितनी हो जाएगी? T2 minus T one upon R thermal. इसकी रेजिस्टेंस, थर्मल रेजिस्टेंस कितनी होगी? आर टी एच। तो वही मैंने डिफरेंस लिख रखा है इलेक्ट्रिकल करंट और हीट में। तो इलेक्ट्रिसिटी में potential delta V is equal to I into R पढ़ते थे, तो वही यहाँ हीट में पोटेंशियल डिफरेंस को टेम्परेचर डिफरेंस डेल्टा टी से रिप्लेस कर दे और करंट को हीट करंट एच से रिप्रेजेंट कर दे, रिप्लेस कर दे, और इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस आर को thermal resistance R T H से रिप्लेस कर दे, सेम फॉर्मूला बन जाता है। इनफैक्ट इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस का formula L upon sigma A पढ़ते थे, सिग्मा इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी होती थी, वैसे ही थर्मल रेजिस्टेंस का फॉर्मूला एल अपॉन के ए हो जाता है, जहां पे के क्या हो जाती है बच्चा पार्टी, आपकी थर्मल कंडक्टिविटी हो जाती है। I hope यहां तक सभी बच्चे कंफर्टेबल होंगे। सब चीज सेम है, कंडक्शन में कुछ नया नहीं है। जो नया है वो मैंने तुम्हें अलग से बताया है इस स्लाइड पे। क्या चीज के इक्विवेलेंट निकालने का, जो देखेंगे 2017 और 2003 में यहाँ पे सवाल पूछे गए हैं के इक्विवेलेंट निकालने।
तो बच्चा पार्टी अगर कई सारी रॉड सीरीज में जुड़ी हुई है, ठीक है, L1 इसकी थर्मल कंडक्टिविटी K1, इसकी K2, इसकी K3, इसकी Kn, इसकी लेंथ L1, L2, L3, Ln, तो K equivalent का फॉर्मूला आ जाता है total length L1 plus L2 plus L3 plus up to Ln upon L1 upon K1 plus L2 upon K2 plus L3 upon K3 plus up to Ln upon Kn। तुम्हें जितनी रॉड दे रखी है उनके लिए ये फॉर्मूला लगा देना, K equivalent आ जाएगा सीरीज के लिए। फॉर्मूला ध्यान रखना बिकॉज लॉजिक से करने में इसमें बहुत समय लगता है। एक ही तरीका है, अगर आप गिवन एक मिनट के अंदर सवाल करना चाहते हैं आपको सीरीज कॉम्बिनेशन पैरेलल कॉम्बिनेशन में के इक्विवेलेंट के फॉर्मूले ध्यान होने चाहिए, ठीक है। पैरेलल कॉम्बिनेशन जब क्या किसे कहेंगे, जब इस तरीके से जो है, मतलब दोनों सब सारी की सारी रॉड की क्या हो बच्चा पार्टी, एक एंड एक टेम्परेचर पे हो, दूसरा एंड दूसरे टेम्परेचर पे हो, इस तरीके के अरेंजमेंट को अपन पैरेलल कहते हैं, इस तरीके के सीरीज कहते हैं। सीरीज के लिए के इक्विवेलेंट का फॉर्मूला ये है। पैरेलल के लिए बात करेंगे तो क्या कर दोगे, मान लो ये थर्मल रॉड है, इसकी थर्मल कंडक्टिविटी K1, इसकी K2, एंड वाले की Kn, इसका एरिया A1, इसका A2, एंड वाले का AN, तो K equivalent कितना हो जाएगा, K1 A1 plus K2 A2 plus K3 A3 up to Kn AN upon total area A1 plus A2 plus A3 up to AN। ये साफ सुंदर सूत्र से नोट्स आपको मिल जाएंगे, ठीक है। लिखने पे ध्यान ना दें, मैं जो बता रहा हूँ सुनते चले जाएं कि जब आप रिवाइज करें तो आपको पता हो टर्मिनोलॉजीज की मतलब क्या है। एंड आई रिपीट, ये नोट्स, ये जो सेशंस मैं ले रहा हूँ उन्हीं बच्चे के लिए हेल्पफुल है जो इसे पहले अच्छे से पढ़ चुके हैं। This is revision material. Obviously बात है 45 मिनट में मैं तुम्हें पूरा समझा नहीं सकता इसे, लेकिन हाँ मैं 45 मिनट में तुम्हें इतनी अच्छी आइडिया दे सकता हूं इस चैप्टर के बारे में कि भाई कब सवाल आया, कितने सवाल आए, किससे ज्यादा पूछे जाते हैं, किससे, और एक एक की पॉइंट है तुम्हारे नोट्स में जो भी फॉर्मूला लिखा है वो यहाँ पे पहले से मौजूद है। तो 3 से 4 पेजेस में हर एक चैप्टर को मैं तुम्हें करके दे दूंगा फिजिक्स में। जब आप फाइनल रिवीजन कर रहे होगे या फिर जब भी आपके मान लो टेस्ट पेपर्स होते हैं, यूनिट टेस्ट होते हैं, जब आप टेस्ट पेपर में जो सिलेबस आ रहे हैं उन चैप्टर्स को जब आप इससे रिवाइज कर रहे होगे, फाइनल रिवीजन दे रहे होगे, तो आप देखोगे 15 मिनट में आप रिवीजन कर पा रहे होगे इन नोट्स से। ये इस वे में हेल्पफुल है, ये पढ़ने के लिए नहीं है कि पहली बार पढ़ रहे हैं इन नोट्स से आके पढ़ रहे हैं। चलो अब आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट टॉपिक पे, दैट इज रेडिएशन. तो रेडिएशन पे सवाल, डायरेक्ट सवाल की मैं बात करूं तो 2002 में पूछा गया, लेकिन रेडिएशन का ही पार्ट है स्टेफेंस लॉ। आप देख लें कितनी बार पूछा गया है, क्लियर है। तो न्यूटन्स लॉ में Stefan's law, Newton's law of cooling और वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ, ये इतना इंपॉर्टेंट है, हर साल सवाल पूछा ही जाता है। तो प्लीज आई सजेस्ट कम से कम आप स्टेफेंस लॉ पे 20 सवाल अपने मॉड्यूल से प्रैक्टिस कर लें, न्यूटन्स लॉ पे भी कम से कम 10 सवाल और वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ पे भी 20 सवाल कम से कम प्रैक्टिस कर लें। आई रिपीट. अब क्या क्या है रेडिएशन में, तो रेडिएशन में सबसे पहली बात आती है प्रीवियस थ्योरी। प्रीवियस थ्योरी क्या कहती है, Every body radiates some radiation at all possible temperature. ये कहती है हर एक बॉडी हर एक टेम्परेचर पे कुछ ना कुछ रेडिएशन एमिट कर ही रही होती है। ये प्रीवोस्ट की थ्योरी थी। इसके बाद आए किरचॉफ्स। किरचॉफ्स ने क्या बताया कि जितने जो गुड एब्जॉर्बर होगा वो हमेशा गुड एमिटर भी होगा। तो किरचॉफ्स ने बताया good absorbers are good emitter, मतलब एमिसिविटी एब्जॉर्बिटिविटी के बराबर होता है। Small e is equals to small a, emissivity is equals to absorptivity. ये किसने कंसेप्ट दिया? किरचॉफ्स ने दिया। और हमें ये भी पता है एमिसिविटी और एब्जॉर्प्टिविटी की वैल्यू हमेशा लेस देन इक्वल्स टू 1 होगी और ग्रेटर देन 0 होगी। एमिसिविटी या एब्जॉर्प्टिविटी की वैल्यू 1 होती है किसके लिए? एक परफेक्ट ब्लैक बॉडी के लिए। एक परफेक्ट ब्लैक बॉडी उसे कहते हैं जो अपने ऊपर पड़ने वाली सभी रेडिएशन को, एंटायर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम को अगर वो एब्जॉर्ब कर ले रही है, ठीक है, तो उसे क्या कहते हैं? ब्लैक, परफेक्ट ब्लैक बॉडी कहते हैं। परफेक्ट ब्लैक बॉडी के लिए एमिसिविटी एब्जॉर्प्टिविटी दोनों ही 1 के बराबर होते हैं। अब नेक्स्ट कंसेप्ट आता है वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ का। तो वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ क्या कहता है? Lambda mean wavelength into temperature. Temperature कौन सा है? Absolute temperature. जब भी ये फॉर्मूला यूज कर रहे होंगे ध्यान रखना टेम्परेचर केल्विन में होगा। मैं लिख भी दे रहा यार, तुम लोग टैलेंटेड भी तो हो। T K, lambda M into T K क्या होता है? कांस्टेंट रहता है बी के। Lambda M into T is equal to constant, वो कांस्टेंट को क्या बोल दिया नाम? बी। बी क्या होता है? वीन्स कांस्टेंट कहते हैं। इसकी वैल्यू 2.89 into ten to the power minus three metre kelvin होता है। ईमानदारी से बताओ इस बी कांस्टेंट को याद रखने की बहुत जरूरत नहीं है, लेकिन हाँ याद रखो। लेकिन ठीक है, मैक्सिमम सवाल में तुम्हें ये रिलेशन जरूर पता होना चाहिए, lambda M into T constant होता है, बी के बराबर होता है। ठीक है, ये कांस्टेंट ना भी ध्यान हो तो चल जाता है, बहुत कम सवाल होते हैं जिसमें कांस्टेंट की वैल्यू पुट करनी पड़ती है। जनरली कंपैरिजन बेस्ड सवाल आते हैं, तो lambda M into T is equal to B constant, ये रिलेशन याद आता है, आता है, इसकी वैल्यू पुट करने वाले सवाल नहीं आते। ठीक है, तो ये क्या कहता है? Lambda M into T is equal to constant, मतलब क्या है, टेम्परेचर बढ़ाओगे तो मीन वेवलेंथ कम हो जाएगी। मतलब इससे हम क्या देख रहे हैं, lambda M into T is equal to B, तो लैम्डा एम किसके बराबर हो जाएगा? बी अपॉन टी। तो मीन वेवलेंथ और टेम्परेचर कैसे होते हैं? इनवर्सली रिलेशन होते हैं। मतलब किसी भी बॉडी का अगर टेम्परेचर बढ़ाएंगे तो वो मीन वेवलेंथ, वो वेवलेंथ जिसपे वो पीक रेडिएशन एमिट कर रही थी, वो वेवलेंथ क्या हो जाएगी? कम होती जाएगी। जैसे मैंने ये ग्राफ बना रखे हैं तीन डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पे energy versus lambda, energy versus wavelength का ग्राफ मैंने थ्री डिफरेंट टेम्परेचर्स पे बढ़ा रखा है। सबसे बड़ा टेम्परेचर टी थ्री है, सबसे छोटा टी वन है। T three greater than T two greater than. तो टी थ्री के करस्पॉन्डिंग जो पीक रेडिएशन आ रही है दोस्त, टी थ्री के करस्पॉन्डिंग जो पीक रेडिएशन आ रही है वो देखो कहाँ आ रही है, यहाँ आ रही है। वहीं टी टू की बात करें तो यहाँ आ रही है और टी वन के लिए यहाँ आ रही है। तो देखो बच्चा जो सबसे मिनिमम वेवलेंथ, वेवलेंथ में जो सबसे पहले पड़ रहा है वो किसका पड़ रहा है, टी थ्री का। तो जिसका जितना टेम्परेचर ज्यादा होगा उसके लिए पीक इंटेंसिटी के करस्पॉन्डिंग जो वेवलेंथ होगी वो उतनी ही छोटी मिलेगी। तो वही T three greater than T two greater than T one, जिसका टेम्परेचर सबसे ज्यादा उसकी वेवलेंथ सबसे कम, तो लैम्डा थ्री सबसे less than lambda two less, less than lambda one. तो लैम्डा वन सबसे बड़ा होगा, टेम्परेचर टी वन सबसे छोटा होगा। तो जैसे जैसे आप टेम्परेचर बढ़ाते हैं तो पीक रेडिएशन के करस्पॉन्डिंग जो वेवलेंथ होती है उसकी वैल्यू घटती चली जाती है, डिक्रीज। यही बताता है वीन्स डिस्प्लेसमेंट लॉ। और सिर्फ इतनी छोटी सी बात पे बहुत सिंपल सवाल होते हैं, इतनी बार सवाल पूछे गए तुम। अब आता है next concept, that is Stefan's law. Stefan's law क्या कहता है बच्चा पार्टी कि कोई भी बॉडी जो पावर एमिट कर रही है या हीट एमिट कर रही है वो किसके बराबर होती है, E, that is emissivity of body. Sigma क्या है, स्टीफेंस कांस्टेंट है जिसकी वैल्यू 5.67 into ten to the power minus eight होता है। सिग्मा की वैल्यू क्या होती है, मैंने शायद नहीं लिखी, मैं लिख दे रहा, सिग्मा is equal to 5, मेरा फेवरेट मतलब कांस्टेंट है। Sigma is equal to 5.67 into ten to the power minus. अब तुम्हें समझ में आ गया होगा मेरा फेवरेट क्यों है, कभी मतलब याद रखने की जरूरत ही नहीं यार, कितना सुंदर है, पाँच छः सात आठ, five six seven eight, five point six seven into ten to minus eight, इतना सुंदर कांस्टेंट। ऐसे ही होने चाहिए कांस्टेंट कि हमें याद रखने की जरूरत नहीं। हालांकि क्वेश्चन में दे रखा होगा, नहीं दे रखा होगा तो ये वैल्यू पुट करने को five point six seven ten to minus, इसे स्टेफेंस बोल्ट्जमैन कांस्टेंट भी कहते हैं। तो जो पावर एमिट करता है स्टेफेंस लॉ में, पावर एमिटेड पावर का formula E into sigma into A into temperature of body की पावर 4। ध्यान रखना जो टीबी लिख रहे हो, टेम्परेचर ऑफ बॉडी रख रहे हो, वो किस में रखोगे, कैल्विन में रखोगे। ये जो ए है वो क्या है बच्चा पार्टी, सरफेस एरिया है। ये जो स्मॉल ए है या कैपिटल ए है वो क्या है बच्चा पार्टी, टोटल सरफेस एरिया। तो जो भी एक्सपोज्ड एरिया होता है उसे सरफेस एरिया कहते हैं। तो P is equal to E sigma A into temperature of body की पावर 4, इतनी पावर एमिट कर रहा होता है। जो भी बॉडी की टेम्परेचर होगा, बॉडी की जो भी टेम्परेचर होगा उसके करस्पॉन्डिंग वो उतना पावर एमिट करेगा। अब अगर कभी नेट पावर लॉस की बात करें तो हर एक बॉडी क्या होता है, पावर एमिट तो कर ही रही होती है, लेकिन साथ में सराउंडिंग से कुछ पावर एब्जॉर्ब भी कर रही होती है। तो net rate of heat loss या नेट पावर एमिटेड की बात कर देगा तो क्या हो जाएगा formula, E sigma A, temperature of body की power 4 minus temperature of surrounding की पावर 4। जिस सराउंडिंग जो है उसमें सराउंडिंग का जो टेम्परेचर है माइनस टेम्परेचर ऑफ सराउंडिंग की पावर 4, ये आप और ऐड कर देते हैं इस फॉर्मूले में। तो स्टीफेंस लॉ ये बताता है power emitted is proportional to temperature of body की पावर 4। ये प्रोपोर्शनैलिटी वाले ही रिलेशन पे इतने सवाल आए हैं, ठीक है, आप सॉल्व कर लीजिएगा, ये मेरी रिकमेंडेशन। ऑब्वियसली बात इस सेशन में नहीं करा सकता वरना सेशन बहुत लंबा हो जाएगा, मीनिंगलेस हो जाएगा जिस ऑब्जेक्टिव से आपके लिए बनाया जा रहा है कि आप एंड वक्त में बहुत क्विक रिवीजन इनकी वजह से कर पाए।
ठीक है, अब तो ये हो गया स्टीफेंस लॉ। फिर नेक्स्ट कंसेप्ट आता है न्यूटन्स लॉज ऑफ कूलिंग। इस पे भी 2016 में, 2014 में, 2021 में, 1994 में, 1993 में सवाल पूछा गया है। ये क्या कहता है, किसी भी बॉडी का जो इनिशियल टेम्परेचर है minus final temperature upon total time लिखोगे, वो किसके बराबर आएगा, के टाइम्स। के क्या है, कोई कांस्टेंट है, रैंडम कांस्टेंट है, हर बार अलग वैल्यू आती है, तो इस कांस्टेंट की वैल्यू आप याद नहीं रख सकते, क्वेश्चन में सॉल्व करके कुछ अलग वैल्यू आएगी रैंडम से। Is equal to theta initial plus theta final by two, that is average temperature minus theta surrounding. Theta S लिखा है मतलब थीटा सराउंडिंग, ठीक है। तो ये इस फॉर्मूले पे base Newton's laws of cooling के सवाल आते हैं, ठीक है। तो ये चीजें हो गई। अब मेरी रिकमेंडेशन क्या है इस चैप्टर से, या फिर मैं बात करूं तो ऑब्वियसली बात है अगर डेटा के बेसिस पे जा और उसी के बेसिस पे जाना चाहिए तो मैं रिकमेंड करूंगा कि भाई एटलीस्ट इस चैप्टर में आप लोगों को Wien's displacement law, Stefan's law and Newton's laws of cooling, ये तीनों पार्ट तो छोड़ना ही मत। मतलब वीन्स से देखो कितने सवाल, स्टीफन से कितने और न्यूटन्स लॉ ऑफ कूलिंग से कितना। बाकी पूरा चैप्टर देख लोगे अकाल पड़ा हुआ है, कम सवाल पूछे जाते हैं, ठीक है, उन पार्ट से ज्यादा, तो उसे बहुत आपको अच्छे से करना है। आज के लिए इतना ही था बच्चा पार्टी, पूरा आपका thermal properties of matter आप लोग के लिए मैंने करा दिया। आई होप आप लोग को सेशन बहुत पसंद आया होगा। प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट करके बताइए आपको सेशन कैसा लगा और क्या ये आपको हेल्पफुल है। इस तरीके के माइंड मैप आपको चाहिए आगे वाले चैप्टर्स के लिए भी, या फिर जनरल जैसे होते हैं वैसे नोट्स बनाएं, या इस तरीके के नोट्स आपको लगता है आपको रिवीजन करते वक्त बहुत हेल्प करेंगे, बहुत मदद करेंगे। जो भी हो एक जेन्युइन फीडबैक जरूर दीजिएगा कमेंट सेक्शन में। Love you all, tata, bye bye, जय हिंद, गॉड ब्लेस you all दोस्तों।